हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो का टॉपिक है बुजुर्गों के बताए गए 21 नियम समय निकालकर ज़रूर पढ़िए। गरम रोटी दही के साथ बिल्कुल भी ना खाएं, क्योंकि ऐसा करने से आपका यूरिक एसिड बढ़ेगा। टिप नंबर टू, गुड़ और प्याज का सेवन करने से रुकी हुई हाइट बढ़ जाती है। टिप नंबर थ्री, यदि आप सुबह का नाश्ता नहीं करते हैं तो आपका दिमाग क्षतिग्रस्त होता है। टिप नंबर चार है, मुंह में पानी भर कर नहाने से कभी जुकाम नहीं होता। टिप नंबर पाँच है, नहाने से पहले नाक, कान, नाभि और अंगूठों के नाखूनों पर सरसों का तेल लगाने से आंखें खराब नहीं होती। टिप नंबर छः है, दांत के दर्द से छुटकारा पाने के लिए अदरक का छोटा सा टुकड़ा काट कर चबा लें, दर्द तुरंत गायब हो जाएगा। और टिप नंबर सात, धूप में दिन भर रहने की वजह से चेहरे का रंग काला हो गया है तो अंगूर का रस चेहरे पर लगाएं। टिप नंबर आठ, एलोवेरा में थोड़ी सी हल्दी मिलाकर चेहरे पर लगाने से दाग धब्बे दूर हो जाते हैं। टिप नंबर नौ, हाथ व पैरों के अंगूठे पर तेल की मालिश करने से आंखों की रोशनी बढ़ती है। टिप नंबर दस, अगर आपकी हड्डियों से कट कट की आवाज़ आ रही है तो समझ जाना चाहिए कि शरीर में कैल्शियम की कमी हो गई है। इसके लिए आप प्रचुर मात्रा में दूध, दही व पनीर का सेवन करें। अब चलते हैं टिप नंबर ग्यारह के लिए। यदि आप मोटापे से परेशान हैं और वज़न कम करना चाहते हैं तो अदरक और नींबू का रस बराबर मात्रा में मिलाकर पीने से मोटापा जल्दी कम होता है। अब टिप नंबर बारह, अनार के छिलके धूप में सुखाकर पीस लें, फिर उसे गुलाब जल के साथ चेहरे पर लगाने से चेहरे का रंग निखर जाता है और चेहरे से मुहासे भी ख़त्म हो जाते हैं, जिससे आपकी त्वचा और भी ज़्यादा निखरी और सुंदर नज़र आती है। तो जैसे कि हम सब जानते हैं कि अनार के बहुत से फ़ायदे होते हैं, तो अनार के छिलके अब आप फेंकिएगा नहीं, उनको सुखा करके इस तरह इस्तेमाल में लाइएगा। तो अब चलते हैं हम टिप नंबर तेरह के लिए। अगर दांत में दर्द है तो अमरूद का छिलका दांत में दबाकर चबा लें, इससे आपके दांत का दर्द ठीक हो जाएगा। अब चलते हैं हम टिप नंबर चौदह के लिए। अगर आपको खांसी ज़्यादा हो रही है तो हमें एक चम्मच शहद में थोड़ा सा अदरक का रस मिलाकर पी लेना चाहिए, इससे हमारी खांसी ठीक हो जाती है। अब चलते हैं टिप नंबर पंद्रह के लिए। अगर आप रोटियाँ नरम और फूली हुई बनाना चाहते हैं तो आटे में थोड़ा सा दूध या मलाई मिला लें, इससे हमारी रोटियाँ नरम और फूली हुई बनेंगी। टिप नंबर सोलह, अगर कान में दर्द है तो गेंदे की पत्तियों का रस हल्का गुनगुना करके कान में डाल लें, दर्द खत्म हो जाएगा। टिप नंबर सत्रह, अगर आप हलवा बना रहे हैं तो थोड़ा सा नमक डाल दें, इससे हलवा और भी स्वादिष्ट बनेगा। टिप नंबर अठारह, अगर आप सब्जी का रंग लाल लाना चाहते हैं तो उसमें थोड़ा सा चकुंदर पीस कर मिला दें, इससे सब्जी का रंग और स्वाद दोनों बढ़ जाएंगे। टिप नंबर उन्नीस, अगर आपके जोड़ों में दर्द होता है तो अदरक का रस गर्म करके जोड़ों पर लगा लें, इससे आपको आराम मिलेगा। टिप नंबर बीस, अगर खांसी से आपकी छाती में दर्द हो रहा है तो एक चम्मच दूध की मलाई में एक चुटकी नमक डालकर खा लें, इससे आपको आराम मिलेगा। और टिप नंबर इक्कीस, इमली खाने से दिमाग तेज़ होता है। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर से करिएगा और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर भी ज़रूर करिएगा। हमारी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलेंगे जल्दी एक नई वीडियो के साथ में।